Right message, right communication. Country inside news.
नमस्ते, देख रहे हैं COUNTRY INSIDE NEWS। मैं पटना JDU कार्यालय में मौजूद हूं और हमारे साथ मौजूद हैं JDU के तेज तर्रार प्रवक्ता अरविंद निषाद जी। चुनाव आयोग ने नगर निगम का जो चुनाव हो रहा था, एकदम 10 तारीख को एक प्रथम चरण का वोटिंग होने वाला था, उस पर रोक लगा दिया है आरक्षण के नाम पर। इस पर क्या कहेंगे सर, आप बताइए।
आज हमारी पार्टी की ओर से पार्टी के राष्ट्रीय अध्यक्ष आदरणीय ललन सिंह जी, संसदीय बोर्ड के आदरणीय अध्यक्ष उपेंद्र कुशवाहा जी समेत हम लोग वहां उपस्थित थे प्रेस कॉन्फ्रेंस में। प्रेस कॉन्फ्रेंस में पार्टी की ओर से बताया गया कि किस प्रकार से भारतीय जनता पार्टी बिहार के आरक्षण को खत्म करने के लिए ललायित है और मुख्यमंत्री नीतीश कुमार जी ने 2006 में सुप्रीम कोर्ट से एक्ट बना करके पंचायतों में आरक्षण लागू कराया। उसके बाद 2007 में नगर निकायों में आरक्षण दिलाया एकल पदों पर और, अ, वार्ड के सदस्य के पदों पर। जब एक्ट बना करके सुप्रीम कोर्ट ने उस पर अपना मुहर लगा दिया तो फिर इस तरह के सवाल आना ही ठीक नहीं है। एक दूसरी बात, सुप्रीम कोर्ट का जो वर्डिक्ट है कि 50% आरक्षण से ज़्यादा नहीं होना चाहिए, जबकि यहाँ बिहार के आरक्षण अभी 50% की सीमा के पास भी नहीं पहुँचा है, तो उसका वॉयलेशन होने का सवाल ही पैदा नहीं होता है। तो भारतीय जनता पार्टी उलझाना चाहती है आरक्षण को, खासकर अति पिछड़ा दलित समुदाय को जो पंचायतों में आरक्षण मिला, इस आरक्षण को समाप्त करने के लिए उनकी जो रणनीति रही है, उस रणनीति का एक पार्ट के रूप में आज दिखाई पड़ा। मोहन भागवत जी जो आरएसएस के सरसंघ चालक हैं, उन्होंने 2015 के विधानसभा के चुनाव में आरक्षण की समीक्षा की बात कही थी। उसके बाद देखे थे कि बिहार में क्या हुआ, भारतीय जनता पार्टी का हरस, लेकिन वो भारतीय जनता पार्टी आरक्षण के सवाल पर, आरक्षण की समीक्षा के सवाल पर, आरक्षण खत्म करने के सवाल पर कुछ भी कर सकती है। दो चेहरा उनका है, एक जो दिखाने के लिए कि हम आरक्षण समर्थकों का बहुत बड़ा हितैषी हैं और दूसरा पर्दे के पीछे से दूसरा काम करती है। जब ईडब्ल्यूएस को आरक्षण दिया जा रहा था तो कौन सा कमीशन गठित किया गया था, कौन सी बहस कराई गई थी? बिना बहस कराए हुए, बिना कमीशन गठित किए हुए, बिना कमीशन का रिपोर्ट आए हुए दो दिन के अंदर पार्लियामेंट से पास करके ईडब्ल्यूएस को आरक्षण दे दिया गया। उस समय तो कुछ ऐसी बातें नहीं हुई थी। तो अब जो कमजोर समाज का जो आरक्षण पिछले तीन टर्म से मिल रहा था बिहार में, चौथे टर्म में इन लोगों को पेट में दर्द होने लगा।
जी अरविंद जी, सरकार ने तय कर लिया है, बिहार सरकार ने तय कर लिया है कि हम इसके विरुद्ध में सुप्रीम कोर्ट जा रहे हैं, इस पर आपका क्या राय होगा?
बिल्कुल सरकार ने तय किया है, मैंने भी समाचार पत्रों में देखा है, टेलीविज़न में आज देखा है कि सरकार के मंत्री आदरणीय विजय चौधरी जी ने सरकार के हवाले से कहा है कि सरकार पटना हाईकोर्ट के आदेश के खिलाफ सुप्रीम कोर्ट में जाएगी। सुप्रीम कोर्ट में जब जाएगी तो देखा जाएगा कि क्या सरकार उसमें प्ली लेती है, क्या पक्ष रखता है सरकार रखती है।
आप सुन रहे थे अरविंद निषाद जी को, इन्होंने साफ साफ कह दिया ईडब्ल्यूएस को जब आरक्षण दिया जा रहा था तो दो दिन में आप पार्लियामेंट से पास करा लेते हैं और पिछड़ा अति पिछड़ा के लिए अगर बिहार सरकार आरक्षण देने की नीति पर कायम है तो इसके साथ भारतीय जनता पार्टी दो मुहा रुख अपनाती है। हमारे सहयोगी रंजय के साथ कौशलेंद्र पटना से।